सेकंड क्वेश्चन है, ठीक है, वो क्या है, y square plus ten y plus twenty four. क्या करना है, फैक्टराइजेशन करना है, ठीक है। सो यहाँ पे हम लिखेंगे आंसर, ठीक है। अभी आप देखो, पहले तो इस टर्म में एक है स्क्वायर वाला टर्म वाई स्क्वायर, एक है वाई पावर वन और एक है वाई पावर ज़ीरो, ठीक है। मैं इसे वाई पावर ज़ीरो क्यों बोल रहा हूँ, आप देखो यहाँ पे anything to the power zero is always one, okay. So y power zero means one, so you can write twenty four y power zero. So in next line what you will write is twenty four into one, right, which is what, which is twenty four. So यहाँ भी आपका एक y वाला टर्म है जिसका पावर है ज़ीरो, ठीक है। सो पावर ज़ीरो y वाला टर्म, पावर वन y वाला टर्म और पावर टू y वाला टर्म, ठीक है, ऐसे ये इंक्रीज हो रहा है। तो इस इक्वेशन का जो हाईएस्ट पावर वाला टर्म है वो है स्क्वायर, ठीक है। अभी आप देखो फैक्टराइजेशन हमें करने के लिए क्या चाहिए होता है, पहले तो हमें चाहिए होता है product term, P R O D U C T, product वाला टर्म हमें चाहिए होता है, ठीक है। प्रोडक्ट वाले टर्म को हम कैसे लिखते हैं, पी डी टी और एक एरो लगाते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, प्रोडक्ट वाले टर्म को लिखने के लिए पी डी टी लिखते हैं, एक एरो लगाते हैं। प्रोडक्ट वाला टर्म हमें कैसे मिलता है, highest coefficient of y with the power two, ठीक है। पावर टू वाले टर्म y, जो ये इक्वेशन है y वाला इक्वेशन है, ठीक है। सो y वाले इक्वेशन, किसी भी इक्वेशन में जो हाई, हाईएस्ट पावर टू है उसके हाईएस्ट टर्म जो भी हो, ठीक है, वो वाले टर्म और जो टर्म जिसका y वाला पावर जीरो हो वो वाला टर्म, उन दोनों टर्म को मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। उसका जो रिजल्ट आता है वो अपना प्रोडक्ट वाला टर्म होता है, ठीक है। तो इस केस में 24 और वाई स्क्वायर को मल्टीप्लाई करेंगे, 24 वाई स्क्वायर आ जाएगा, सिंपल, ठीक है। ये कैसे हो रहा है, यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे है वाई स्क्वायर और मल्टीप्लाई हम कर रहे हैं 24 के साथ, ठीक है। सो नंबर हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि जब हम मल्टीप्लाई करें ना, two into three that is six, always numbers are multiplied, right. Number number के साथ मल्टीप्लाई होता है और न्यूमेरिकल, अल्फा न्यूमेरिक जो होता है, alphabet, x into x, x plus x, two x, x into x क्या होता है, x into x, x square, ऐसे होता है ना, ठीक है। तो अब आपके लिए ये नया है, क्या है कि नंबर और अल्फ़ाबेट ये मल्टीप्लाई हो रहा है, सो इसके लिए ज़्यादा नहीं सोचना, क्या करना है, साथ में लिख देना है सबको, ट्वेंटी फोर वाई स्क्वायर हो गया ये मल्टीप्लाई, ठीक है। अगर आपके पास यहाँ पे हो Z cube into five, इसका आंसर क्या होगा? फाइव जेड क्यूब, ठीक है। नंबर और अल्फ़ाबेट वाला जो टर्म है एक साथ लिखने से ही वो सिंपली मल्टीप्लाई हो गया, ठीक है। अभी हम लोग क्वेश्चन पे बैक आते हैं। हमें क्या सॉल्व करना है? हमें सॉल्व करना है y square plus ten x, sorry y square plus ten y plus twenty four. Product वाला आपको समझ में आया, जो वाई स्क्वायर वाला टर्म हो उसके साथ जो भी कोएफिशिएंट हो, यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब वन, और जो लास्ट वाला टर्म हो जिसके साथ कोई कोएफिशिएंट नहीं है, वाई वाला टर्म नहीं है, ठीक है, नहीं है मतलब है, वाई पावर ज़ीरो में है, ठीक है। सो उसे और वाई स्क्वायर वाले टर्म को मल्टीप्लाई करके जो आपको मिला वो प्रोडक्ट, ठीक है, प्रोडक्ट समझ में आया। अब दूसरा वाला जो टर्म होता है वो होता है सम। सम हम किसे बोलते हैं? जिसका कोएफिशिएंट y हो और y का पावर जो हो वो हो वन, वो वाला टर्म हमेशा आपका सम वाला टर्म होता है। तो यहाँ पे हो गया टेन, ठीक है, टेन वाई, ये आपका हो गया सम वाला टर्म, ठीक है। अब आपको स्प्लिट सम वाले टर्म को करना होता है, ठीक है। स्प्लिट करने के लिए किसी भी नंबर को एक साइन चाहिए होता है बीच में, तो आप जब स्प्लिट करोगे सम को कौन सा साइन देखोगे? हमेशा आप प्रोडक्ट के सामने जो साइन होगा उसे नोटिस करोगे। आपने यहाँ पे ऊपर प्रोडक्ट सॉल्व करके निकाला था ना, तो उस प्रोडक्ट में क्या आया? Twenty four y square, so ये पॉजिटिव है, सो यहाँ पे प्लस बैठेगा, ठीक है। अब 24 को आपको इस तरह से अरेंज करना होगा कि जब आप दो टर्म को सम करोगे 10 मिलना चाहिए। सो फर्स्ट ऑफ ऑल 24 क्या एलसीएम निकालो, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, ये एक पेयर बन गया, और टू टू ज़ा फोर, ये एक पेयर बन गया। तो यहाँ पे लिखो फोर और six, six plus four ten, six four ज़ा ट्वेंटी फोर। एडिशन जब हमने इन दोनों टर्म का करा तो हमें मिला टेन, और जब हमने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो हमें मिला फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर। प्रोडक्ट भी मिल गया, सम भी मिल गया। अब हमें यहाँ क्या लिखना है, हमें लिखना है y square plus within bracket Outside y plus twenty four. Bracket के अंदर क्या लिखना है, सम वाले टर्म को जो स्प्लिट करके दो टर्म मिला हमें फोर प्लस सिक्स, उसे ब्रैकेट के अंदर लिखना है फोर प्लस सिक्स, ठीक है। बाहर y था, जैसे यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा हुआ है same to same y plus plus twenty four question में था, सेम टू सेम हमने लिखा है ट्वेंटी फोर, ठीक है। नेक्स्ट लाइन में हम लिखेंगे और वाई स्क्वायर। अब क्या करेंगे, ब्रैकेट को रिमूव करेंगे। So four plus six y है, सो ये जो y है ना बाहर, ये अंदर मल्टीप्लाई करेगा फोर को, सो यहाँ पे आएगा फोर वाई, ठीक है। अब क्या होगा, प्लस है, so plus six into y six y plus twenty four, ठीक है। और यहाँ पे कॉमन लो, क्या आएगा कॉमन, वाई, अंदर क्या बचा y, y into y, y square plus y बाहर गया फोर अंदर क्लोज प्लस सिक्स बाहर वाई अंदर प्लस सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक है। और अभी आप देखो दो ब्रैकेट सेम हो रहा है ना अंदर, y plus four y plus four, एक टाइम लिखना है y plus four close bracket. दूसरे ब्रैकेट में क्या लिखेंगे, y बाहर है ना y, और इस यहाँ पे क्या बाहर है प्लस सिक्स, लिखो प्लस सिक्स क्लोज ब्रैकेट, ये आपका हो गया आंसर। ये दोनों क्या मिला हमें, फैक्टर मिला किस इक्वेशन का, इस इक्वेशन का।